भगमान विश्णू जी की मतश सी अवतार की कहानी प्राचीन काल में सत्य व्रत माम के एक राजा थे वो बड़े ही उदार और भगमान के परम भग्त थे एक दिन वक्रित माला नदी में तरपन कर रहे थे उसी समय उनकी अंजली में एक छोटी सी मचली आ गए उसने अपनी रक्षा के लिए सत्य व्रत से अंरोद किया उस मचली की बात सुनकर राजा ने उसे समुन्दर में वापस नहीं छोड़ा और उसे अपने कमंडल में रख कर आस्रम ले आए कमंडल में वो इतनी बरी हो गई कि उसे एक मटके में रखना पड़ा थोड़ी देर बाद उसका आकार फिर बढ़ गया और मटके में अववा छोटी परने लगी अंद में राजा सत्य व्रत हार मान कर उस मचली को समुन्दर में छोड़ने गए समुन्दर में डालते समय उस मचली ने राजा से कहा राजन समुन्दर में बड़े-बड़े मगर रहते हैं वह मुझे मार कर खा जाएंगे इसलिए मुझे समुन्दर में न छोड़े मचली की या मधुरवानी सुनकर राजा मोहित हो गए अब उन्हें मतस्य भग्मान की लिला समझ में आने लगी वहाँ जूर कर प्रातना करने लगे मतस्य भग्मान ने अपनी प्यारे भग्ति सत्य व्रत से कहा सत्य व्रत आज से सात्य दिन या पृत्यवी लोग प्रलैकारी जल रासियों में डूबने लगेंगे उस समय मेरी प्रेरना से तुम्हारे पास एक बहुत बड़ी नव आएगी तुम सभी जीवो पोधो और अन्याधी के बीज को लेकर सत्य रिसियों के साथ उस पर बैटकर तुफान से भचने का प्रयास करना जब तेज आंधी चलने के कारण नौ डगमगान ही लगेगी तब मैं इसी रूप में आकर तुम लोगों की रक्षा करूँगा भगमान सत्य व्रत ने यक कह कर अत्य धीन हो गए अंत में वह समय आप पहुचा राजा सत्य व्रत के देखते ही देखती सारी पिर्थवी पाने में डूबने लगी राजा ने भगमान की बात याद की तब ही उन्होंने देखा कि नौ भी आ गई है वह बीजों को लेकर सब्त रिस्यों के साथ तुर्ण नौ पर सवाल हो गए सब्त रिस्यों की आग्या से राजा ने भगमान का ध्यान किया उसी समय उस महान समुद्र में मतस्य के रूप में भगमान प्रकट हुए तब पस्यात भगमान ने विनास के समय नाओ को तुफानों से बचाते हुए विहार करने लगे और सत्य ब्रत को ग्यान भक्ती का उपदेश दिया हाई ग्रीव नाम का एक राक्ष ताव ब्रह्मा जी के दुआर उत्पन वेदों को चुरा कर पाताल में छिपा हुआ था भगमान मतस्य ने हाई ग्रीव को मार कर वेदों का भी उत्द्वार किया समस्त जगत के प्रम कल्यान की रूप में भगमान मतस्य को हमसम नमस्कार करते हैं मतस्य अव्दार कथा समाप्त दोस्तों कैसी लगी ये वीडियो कॉमेंट करके जरूर बताईएगा और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना मत भूरिएगा ऐसी और जानकारी के इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद मिलते हैं ऐसी अच्छे चे कहानियों के साथ